नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं single colour का एक बहुत ही खूबसूरत design लाई हूँ, जिसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं, चाहे बच्चों के sweater में, gents sweater में, लेडीज़ प्रोजेक्ट में, किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। और इसे बनाने के लिए चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और तीन फंदे एक्स्ट्रा। आप ऐसे चार चार करके गिनेंगे तो लास्ट में तीन फंदा एक्स्ट्रा आना चाहिए। और मैंने तीन लाइन का ये बॉर्डर बनाया है क्योंकि ये design रॉन्ग साइड से शुरू होता है। तो design का पहला लाइन और रॉन्ग साइड, तो पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे या स्लिप कर लेंगे, फिर सारे फंदे सीधा बनाएंगे। सारे फंदे हम सीधे बना लेंगे। और लास्ट फंदा उल्टा। अब design का दूसरा लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर अगला फंदा उल्टा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे, तीन फंदा सीधा बुनेंगे, एक और दूसरा फंदा, पहला फंदा हमने सीधा बनाया, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे से, देखिए ये हम इसमें सिलाई ना डाल के बल्कि ये जो लाइन गया है इसके नीचे से यहाँ से जो छेद दिखाई दे रहा है वहाँ सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे और तीसरा फंदा सीधा। अगला फंदा उल्टा, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, इसके आगे वाला फंदा एक लाइन नीचे, देखिए यहाँ हम सिलाई डालेंगे। हम नॉर्मली यहाँ पे सिलाई डालते हैं, जो सिलाई में फंदा लगा है उसमें हम डालते हैं, लेकिन इस design में हम एक लाइन नीचे यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे। अगला फंदा सीधा, नेक्स्ट उल्टा, फिर सीधा, अगला फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे और सीधा बनाएंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा, अगला फंदा उल्टा, तो एक फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा बनाना है। तो पहला और तीसरा फंदा हम नॉर्मली सीधा बनाएंगे और दूसरा फंदा हम एक लाइन नीचे आके तब सीधा बनाएंगे। तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, पहला फंदा नॉर्मली सीधा, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे तब सीधा बनाएंगे और तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, चौथा फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, पहला फंदा नॉर्मली सीधा, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डाल के तब सीधा बनाएंगे, तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, चौथा फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा बनाना है, पहला फंदा नॉर्मली सीधा, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डाल के तब सीधा बनाएंगे, तीसरा फंदा सीधा, चौथा फंदा उल्टा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बना लेंगे। रॉन्ग साइड से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, शेष सभी फंदे सीधे बनाएंगे और लास्ट फंदा उल्टा। लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। और design का ये design का चौथा लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा, ऊन दूसरी ओर करेंगे, तीन फंदा हमें सीधा बुनना है, पहला फंदा नॉर्मली सीधा, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डाल के तब सीधा और तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, अगला फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा बुनना है, पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे तब सीधा बनाएंगे और तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, फिर नेक्स्ट फंदा उल्टा।
सीधा, एक लाइन नीचे सीधा, फिर सीधा, नेक्स्ट फंदा उल्टा, सीधा, एक लाइन नीचे सिलाई डालेंगे तब सीधा सीधा बनाएंगे, तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, चौथा फंदा उल्टा। तीन फंदा सीधा बनाना है, पहला फंदा नॉर्मली सीधा, दूसरा फंदा एक लाइन नीचे आके तब सीधा और तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा, चौथा फंदा उल्टा। रॉन्ग साइड से पहला फंदा उल्ट स्लिप कर लेंगे, दूसरा फंदा शेष सभी फंदे उल्ट सीधे बना लेंगे। और लास्ट फंदा उल्टा और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा बुनना है, पहला और तीसरा फंदा नॉर्मली सीधा और दूसरा फंदा एक लाइन नीचे आके तब सीधा। तो design बहुत ही आसान है, जिसको सीधा उल्टा बुनना आता है वो भी इसे आराम से बना सकता है। और आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, चाहे बच्चों के cap में डालिए, शॉल चाहे इसे आप बच्चों के cap में डालिए, शॉल स्टॉल में डालिए, मोजे में डालिए, चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए कितना खूबसूरत design है ये और बनाना भी बहुत ही आसान। फंदे का और दो ही तो चार फंदे का और एक ही लाइन का ये design है। Design आपके सामने है, सामने से देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है। और पीछे से ऐसा design बहुत ही खूबसूरत है।
तो फ्रेंड्स, design आपके सामने है। यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने sweater में बनाइए। इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, design को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।